मेरे प्यारे दोस्तों, भारतीय cinema के पितामह Dadasaheb Phalke का पूरा नाम dhundiraj गोविंद phalke था। इनका जन्म महाराष्ट्र के नासिक शहर से लगभग 15 से 20 किलोमीटर की दूरी पर स्थित बाबा भोलेनाथ की नगरी त्र्यंबकेश्वर में 30 अप्रैल 1870 में हुआ था। इनके पिता संस्कृत के महान विद्वान थे। मुंबई के एल्फिंस्टन कॉलेज में अध्यापक थे। इस कारण दादा साहब की पढ़ाई लिखाई मुंबई में हुई। 25 दिसंबर अठारह सौ इक्यानवे की बात है। मुंबई में अमेरिका India थिएटर में ईसा मसीह पर आधारित एक विदेशी चलचित्र लाइफ ऑफ क्राइस्ट दिखाया जा रहा था। दादा साहब भी ये चलचित्र देख रहे थे। चलचित्र देखते समय दादा साहब के मन में विचार आया कि क्यों न अपने देश के महापुरुषों, देवी देवताओं जैसे शिवाजी महाराज, संत तुकाराम, समर्थ गुरु रामदास, कृष्ण, राम इत्यादि महापुरुषों के ऊपर चलचित्र बनाई जाए। तब उन्होंने उस चलचित्र को कई बार देखा और फिर उनके हृदय में चलचित्र निर्माण का अंकुर फूट पड़ा। उनके अंदर चलचित्र निर्माण की इतनी ललक बढ़ गई कि उन्होंने कई पत्र पत्रिकाओं का अध्ययन किया और कैमरा लेकर चित्र खींचना भी शुरू कर दिया। जब दादा साहब ने चलचित्र निर्माण में अपना ठोस कदम बढ़ाया तो उनको बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। किसी तरह कुछ पैसों की व्यवस्था कर चलचित्र निर्माण संबंधित उपकरणों को खरीदने के लिए दादा साहब लंदन चले गए। उन्होंने वहाँ बाइस्कोप सिने साप्ताहिक के संपादक की मदद से चलचित्र निर्माण संबंधित उपकरणों को खरीदे। 1912 के अप्रैल माह में वापस मुंबई आ गए और दादर में अपना स्टूडियो phalke film के नाम से बनाया। आठ महीने के कठोर साधना के बाद दादा साहब के द्वारा पहली मुख्य film Raja Harishchandra का निर्माण हुआ। इस film के निर्माता, लेखक, कैमरामैन इत्यादि सब कुछ दादा साहब ही थे। इस film में काम करने के लिए कोई महिला तैयार नहीं हुई, अतः लाचार होकर तारामती की भूमिका के लिए एक पुरुष पात्र को चुना गया। इस चलचित्र में दादा साहब ने स्वयं नायक harishchandra का रोल किए और रोहिताश्व की भूमिका उनके सात वर्षीय पुत्र भालचंद्र phalke ने निभाई। ये चलचित्र सर्वप्रथम दिसंबर 1912 में कोरोनेशन थिएटर में प्रदर्शित किया गया। फिर 21 अप्रैल 1913 को ओलंपिया cinema हॉल में ये film रिलीज कर दी गई। चलचित्र के बाद दादा साहब ने दो और पौराणिक film भस्मासुर मोहिनी, सत्यवान सावित्री बनाई। 1915 में इन तीन फिल्मों के कारण दादा साहब लंदन चले गए और लंदन में इन तीनों फिल्मों को बहुत प्रशंसा मिली और कोल्हापुर नरेश के आग्रह पर 1937 में दादा साहब ने अपनी पहली और अंतिम सवांग film गंगावतरण बनाई। दादा साहब ने कुल 125 फिल्मों का निर्माण किया। 16 फरवरी 1944 को 74 वर्ष की उम्र में पवित्र तीर्थ स्थल नासिक में भारतीय चलचित्र जगत का ये अनोखा सितारा हमेशा के लिए पंचतत्व में विलीन हो गया। भारत सरकार उनकी स्मृति में प्रतिवर्ष चलचित्र जगत के विशिष्ट व्यक्ति को Dadasaheb Phalke पुरस्कार प्रदान करती है। तो दोस्तों, ये थी मेरे मुख बिंदु से Dadasaheb Phalke की जीवनी। अगर हमारी video आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। नमस्कार, मैं Abhi kumar फिर मिलूंगा अपने अगले video में। जय हिंद।